पेंडेमिक से ठीक पहले फिल्म प्रोड्यूसर रोनी स्क्रूवाला ने घोषणा की थी वो नए ज़माने के सुपर हीरो कॉन्सेप्ट पर आधारित एक फिल्म बना रहे हैं। theimmortalashwathama लेकर आ रहे थे उरी फिल्म के क्रू और डायरेक्टर आदित्य धर और उरी फिल्म की मुख्य भूमिका अदा कर चुके अभिनेता vikikushal को। आदित्य ने टीम को यह सुझाव दिया कि हमें कुछ और प्रोड्यूसर्स को theimmortalashwathama से जोड़ना चाहिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ranjathakur और आप सभी का स्वागत है kahani TV presents let's talk के सोलहवें प्रसंग में आपका स्वागत है, जिस पर आज हम बात करने वाले हैं theimmortalashwathama के बारे में। तो अब बिना किसी देरी के चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले छोटी सी विनती इस वीडियो को लाइक कर देने की। अब जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारे देश में कॉमिक्स पर फिल्म बनाना काफ़ी नया कॉन्सेप्ट माना जाता है। हमारे देश में सुपर हीरो फिल्में एक के दुक्के ही फिल्में आती हैं, उनमें से भी कभी-कभी तो फ्लाइंग जेट और अटैक जैसी फिल्में आती हैं। और शायद ऐसा इसलिए होता है क्योंकि राइटर्स की मूवी राइट्स खरीदने से बेटर वो अपना खुद का कैरेक्टर क्रिएट करना चाहते हैं और क्रिएट करना पसंद करते हैं, जिससे होता कुछ नहीं, होता ये है कि जनता उससे अच्छी तरीके से जुड़ नहीं पाती। वेल, अब ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इंडिया में कॉमिक्स या फिर ग्राफिक नॉवेल्टीज़ की कमी है, आपको बस वो मेन स्ट्रीम मीडिया में कभी भी नज़र नहीं आएंगे। 2021 के मिड में यानी कि अगस्त में ये खबर आई थी कि इस फिल्म को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया है, यानी कि इस फिल्म पे अभी फ़िलहाल के लिए रोक कर दी गई। कुछ महीनों बाद हमें ये भी पता चला कि इस फिल्म को बजट के रीजंस की वजह से बीच में रोक दिया गया था और आगे जाके हमें ये पता चला जो सारा अली खान और vikikushal इस फिल्म में नज़र आने वाले थे उसमें से अब सारा अली खान को निकाल दिया गया। कुछ समय बीतने के बाद हमें यह बताया गया कि सारा का कैरेक्टर जो फिल्म में था अब वो कोई और नहीं बल्कि समांथा प्रभु प्ले करने वाली है। और ऐसा अब माना जा रहा है कि अब इस फिल्म में से vikikushal का पार्ट भी कट कर दिया गया है, क्योंकि अब ऐसा बताया जा रहा है कि vikikushal अब इस फिल्म को नहीं करने वाले। अब इसका रीज़न बजट ही बताया जा रहा है। वेल, पता नहीं ये फिल्म कब रिलीज़ होगी और कितने बजट में ये बन रही है। उम्मीद करते हैं फिल्म जल्द से जल्द रिलीज़ हो जाए। और अगर आप कुछ इंसाइडर्स की खबर की माने तो ऐसा बताया जा रहा है कि इस फिल्म को अब ऑफिशियली कैंसिल कर दिया गया है। जी हाँ, यानी कि अब ये फिल्म कभी भी नहीं बनने वाली। वेल, ये अच्छा कॉन्सेप्ट था जो कैंसिल कर दिया गया रोनी स्क्रूवाला की तरफ। वेल, हम theimmortalashwathama तो कभी भी देख नहीं पाएंगे, पर आपके पास एक मौका है professor ashwathama की comic बुक पढ़ने का। आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा जो आपको सीधा comic अड्डा के वेबसाइट पर ले जाएगा, जहां से आप ये comic बुक खरीद कर पढ़ सकते हो।